हेलो बच्चों, मैं आराधना वर्मा आप लोगों का मेरे YouTube चैनल Hindi ki padhaai पर स्वागत करती हूँ। बच्चों, आज की वीडियो में हम लोग कक्षा आठ की हिंदी पुस्तक VASANT 3 का पाठ नंबर 14 AKBARI LOTA का सारांश देखने जा रहे हैं। अगर आपने पिछले किसी वीडियो को मिस किया है तो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्लेलिस्ट का लिंक उपलब्ध मिलेगा, आप उसे क्लिक करके पिछले किसी भी वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही साथ मेरे चैनल पर आपको कक्षा एक से कक्षा दस तक के हिंदी विषय के सभी पाठ के vyakhya और प्रश्न उत्तर उपलब्ध मिलेंगे। तो आइए हम लोग इस पाठ को संक्षेप में समझने से पहले इस पाठ के बारे में कुछ जानते हैं। ये पाठ AKBARI LOTA आनंद अन्नपूर्णानंद वर्मा जी की कहानी है। इसके लेखक अन्नपूर्णानंद वर्मा जी हैं, जिन्होंने ये कहानी AKBARI LOTA एक रोचक मगर हास्यपूर्ण कहानी के रूप में लिखा है। यानी जब आप इस कहानी को पढ़ेंगे तो आप इसमें हास्य का पूर्ण रूप से सराबोर हुआ शब्द देखेंगे। AKBARI LOTA कहानी का ताना बाना लेखक ने कुछ इस शानदार अंदाज में बुना है कि पाठक की रुचि कहानी के अंत तक बनी रहती है। तो जब आप इस पाठ को पढ़ते हैं तो अंत तक आपको इस पाठ की अंत को जानने की इच्छा होती है, साथ ही साथ काफ़ी मनोरंजन भी महसूस होता है। संक्षेप में कहानी बस इतनी सी है कि एक दोस्त ने अपने सच्ची मित्रता का धर्म निभाने का पूरा प्रयास किया है, जिसके लिए उन्होंने थोड़ा झूठ का भी सहारा लिया। उन्होंने एक बेकार व बेढंगे से लोटे को ऐतिहासिक AKBARI LOTA बताकर एक अंग्रेज अधिकारी को मूर्ख बनाया और फिर उसे अच्छे ऊंचे दामों में खास ऊंचे खासे दामों में उस अंग्रेज अधिकारी को ही बेच दिया, जिससे उनके दोस्त की आर्थिक समस्या भी हल हो जा गई और अंग्रेज अधिकारी भी खुश हो गए। तो आप जब पाठ को पढ़ेंगे तो आप सारांश में इस कहानी में यही देखेंगे। चलिए अब देखते हैं इस कहानी का सारांश। AKBARI LOTA कहानी के मुख्य पात्र का नाम है लाला झाऊमल। तो ये मुख्य पात्र हैं इस कहानी में। लाला झाऊमल काशी के ठठेरी बाजार में एक गांव मकान था। तो लाला झाऊमल जो थे उनका काशी यानी बनारस में ठठेरी बाजार में उनका एक मकान था। मकान के नीचे की दुकानों से उन्हें एक सौ रुपया मासिक किराया मिलता था। तो उन्होंने मकान के नीचे दुकान लगा रखे थे और उनका किराया के रूप में उनको सौ रुपये मिलते हैं, जिससे उनका गुजारा अच्छे से हो जाता था। यानी मध्यम वर्गीय लोग जैसे जाते हैं उस तरह का गुजारा उनका इन पैसे से हो जाया करता था।
आमतौर पर उनको पैसे की तंगी नहीं रहती थी, लेकिन समस्या तब शुरू हुई जब एक दिन अचानक उनकी पत्नी ने ढाई सौ रुपये यानी कि टू फिफ्टी रुपीज़ लाला जी से मांग लिए। मगर लाला जी के पास पत्नी को देने के लिए उस समय पैसे नहीं थे, तो उनकी पत्नी किसी कार्य के लिए दो सौ पचास रुपये अचानक से मांग लेती है, जो कि उस समय के अनुसार काफ़ी बड़ा रकम था और लाला जी के पास उस समय उपलब्ध भी नहीं था। इसलिए उन्होंने थोड़ा सा मुंह बनाकर पत्नी की तरफ देखा। जब आप कहानी पढ़ेंगे तो आपको इस तरह का उसमें दिखेगा। इस पर पत्नी ने अपने भाई से ढाई सौ रुपये लेने की बात कही। तो जब पत्नी देखती है कि लाला जी थोड़ा सा पका रहे हैं इतना पैसा देने में, तो वो बोलती है कि मैं अपने भाई से ही ये पैसे ले लूँगी, जिस पर लाला जी थोड़ा तिलमिला गए यानी गुस्सा हो गए। इज्जत का सवाल भी था, इसलिए उन्होंने पत्नी को एक सप्ताह के अंदर रुपये देने का वायदा कर लिया। यानी वो बोलते हैं कि मुझे एक सप्ताह का समय दो, मैं तुम्हें पैसे दे दूंगा। लाला जी ने वादा तो कर लिया, लेकिन इस घटना को चार दिन बीत गए और लाला जी से पैसों का प्रबंध ना हो सका। पांचवें दिन लाला जी ने अपनी इस परेशानी का जिक्र अपने मित्र पंडित बिलवासी मिश्र जी से किया। तो उनके मित्र का नाम क्या है? पंडित बिलवासी मिश्र जी। तो वो उनसे अपनी ये परेशानी बताते हैं। पंडित बिलवासी मिश्र जी ने लाला जी को आश्वस्त किया, यानी कि उनको आश्वासन दिया कि वह किसी न किसी प्रकार रुपयों का इंतजाम उनकी कर उनकी समस्या का हल अवश्य निकालेंगे, ऐसा वो उससे वादा करते हैं अपने मित्र से। फिर आगे आप कहानी में देखेंगे, लेकिन छः दिन बीत जाने के बाद भी पैसों का इंतजाम ना हो सका। तो जो उनके मित्र थे वो भी पैसा का अब तक का इंतज़ाम नहीं कर पाए, जिससे लाला जी अत्यधिक परेशान हो गए और छत पर जाकर टहलने लगे। अचानक उन्होंने अपनी पत्नी से पीने की पानी मांग मंगवाया। तो वो काफ़ी परेशान थे और अपनी पत्नी से छत पर बोलते हैं कि मेरे लिए पीने का पानी लेकर आओ। पत्नी जी एक पत्नी भी एक बेढंगे से लोटे में पानी लेकर आ गई, जो लाला जी को बिल्कुल भी पसंद नहीं था। तो उस समय वो उनकी पत्नी एक ऐसे लोटे, लोटा मतलब होता है एक ऐसा पात्र जिसमें कि हम पानी पीते हैं, तो उनकी पत्नी एक ऐसा पात्र लेकर आ जाती हैं, ऐसा लोटा लेकर के जो कि टूटा फूटा था काफ़ी, और उनको तो बिल्कुल भी पसंद नहीं था लाला जी को। खैर उन्होंने पत्नी से लोटा लिया और पानी पीने लगे। चिंता में वह लोटा अचानक उनके हाथ से छूट गया। तो वो कुछ सोच रहे थे, इसलिए उन्होंने ध्यान नहीं दिया और लोटा अचानक से छत पर जहाँ वो पानी पी रहे थे उनके हाथ से छूट गया। और फिर क्या होता है, और नीचे गली में खड़े एक अंग्रेज अधिकारी को नहलाता हुआ उसके पैरों पर जोर से जा गिरा। तो पानी से भरा हुआ वह लोटा अचानक से उनके हाथ से गिर जाता है, क्योंकि वो चिंता में मग्न थे।
और नीचे एक अंग्रेज़ अधिकारी था जिसको, जिसके ऊपर वो पानी गिरता है तो वो नहला जाता है, पूरी तरह से नहा जाता है वो अंग्रेज़ अधिकारी, और फिर अंत में उसके पैर पर जाकर गिरता है, जिसके, जिससे उसके पैर के अंगूठे में चोट आ गई। किसके? अंग्रेज़ अधिकारी के। फिर आगे क्या हुआ? अंग्रेज़ अधिकारी गुस्से से लाल पीला होकर गालियाँ देता हुआ लाला जी के घर में घुस गया। तो अंग्रेज़, उस समय अंग्रेज़ों का काफ़ी बोलबाला था, तो अंग्रेज़ को गुस्सा आया इन सब चीज़ों से। लाल पीला होना यानी बहुत ज़्यादा गुस्सा होना, और वो अपनी इंग्लिश अंग्रेज़ी भाषा में कुछ ना कुछ गालियाँ देता हुआ लाला जी के घर में घुस जाता है। ठीक उसी समय पंडित बिलवासी मिश्र जी भी वहाँ पर प्रकट हो गए हैं। तो उनके जो मित्र थे पंडित बिलवासी, वो भी ऐन मौके पर वहाँ पर अचानक से पहुँच गए। प्रकट होना मीन्स पहुँच गए। उन्होंने क्रोधित अंग्रेज अधिकारी को आराम से कुर्सी में बैठाया और झूठा गुस्सा दिखाकर लाला जी से नाराज़ होने का नाटक करने लगे। तो बिलवासी मिश्र जी क्या किए कि अंग्रेज के गुस्से को शांत करने के लिए झूठा लाला जी पर झूठा गुस्सा होने का एक्टिंग करते हैं, नाटक करते हैं और अंग्रेज की गुस्से को शांत करने की कोशिश करते हैं। मगर वह मगर वो अपने को उस अंग्रेज अधिकारी के सामने उस बेढंगे से लोटे को खरीदने के लिए काफ़ी उतावला दिखाने की कोशिश करने लगे। तो हम लोगों ने पाठ में, आप पाठ में देखे होंगे कि वो अंग्रेज के सामने में लाला जी को पहचानने से भी इनकार कर देते हैं और बताते हैं कि उनके पास जो ये लोटा है ये AKBARI LOTA है, अकबर के समय का लोटा है। अकबर इस लोटे से बहुत प्यार करते थे, इसीलिए वो इस लोटा को ख़रीदना चाहते हैं, ऐसा वो लाला जी से बोलते हैं। जिससे क्या होता है कि अंग्रेज़ जो कि उस तरह की ऐतिहासिक चीज़ों का बहुत शौकीन था, पुराने और ऐतिहासिक चीज़ों का, वो भी उतावला हो जाता है उस AKBARI LOTA को ख़रीदने के लिए, जो कि असल में AKBARI LOTA था ही नहीं, एक बेढंगा लोटा था। और अंग्रेज़ अधिकारी के सामने उस बेढंगे व बदसूरत लोटे को ऐतिहासिक व अकबर का लोटा बताकर उसका गुणगान करने लगे। तो इस तरह से जो उनके मित्र थे वो उस लोटे को खरीदने के लिए उकसाने लग गए अंग्रेज को, उसे बेशकीमती और मूल्यवान बताने लगे। फिर आगे क्या होता है, लोटे की प्रशंसा सुनकर अंग्रेज अधिकारी भी लोटे को लेने के लिए ललायित हो उठा। ललायित होना बहुत अच्छी, ज़्यादा इच्छा होना। बस इसका फ़ायदा पंडित बिलवासी मिश्र ने उठाया उन्होंने और रुपयों की बाजी लगानी शुरू कर दी। तो मतलब वो बोलते हैं कि ठीक है, मैं भी लेना चाहता हूँ और आप भी लेना चाहते हैं, ऐसा वो अंग्रेज़ से बोलते हैं। तो चलिए दोनों मिलकर के इसकी बाजी यानी कि बोली लगाते हैं, जो ज़्यादा पैसा देगा ये लोटा उसका है। दोनों बाजी लगाते गए और बाजी लगाना मीन्स बोली लगाते गए। अंत में पंडित बिलवासी मिश्र ने 250 रुपये की बाजी लगाई यानी बोली लगाई, लेकिन अंग्रेज भी लोटे को लेने के लिए अत्यधिक लालायित था। तो अंग्रेज़ चाहता था कि मैं ले लूँ, इसलिए उसने पाँच सौ रुपये की बाजी लगा दी, यानी कि बोली लगा दी उस लोटे की। अब पंडित जी इतने होशियारी से अपनी लाचारी दिखाते हुए अंग्रेज़ अधिकारी से कहा कि उनके पास तो सिर्फ दो सौ पचास रुपये ही हैं। तो वो तो बड़े ही चालाकी से ये सब कुछ कर रहे थे अपने दोस्त की मदद करने के लिए, ताकि उसको जो पैसा चाहिए था वो मिल जाए। तो अंत में बोलते हैं अपने आप को लाचार दिखाते हुए अंग्रेज़ के सामने कि मेरे पास तो बस दो सौ पचास रुपये ही हैं, इसलिए आप अंग्रेज़ को वो बोलते हैं कि आप ही ये लोटा ले लीजिए पाँच सौ रुपये में। इसलिए अधिक दाम चुकाने के कारण वो उस लोटे को ले लें, ऐसा वो अंग्रेज़ से बोलते हैं। अंग्रेज़ अधिकारी ने लाला से उस लोटे की को खुशी खुशी खरीद लिया और साथ में यह भी बताया कि वह अपने पड़ोसी मेजर डगलस को ले जाकर यह लोटा दिखाएगा। तो इस तरह से वो अंग्रेज़ जो कि अभी अभी गुस्से में था, उस लोटे को खरीद कर काफ़ी खुश होता है और अपने मित्र डगलस से जाकर ये सारी बात बताने की वो बात भी करता है, क्योंकि मेजर डगलस के पास जहांगीरी अंडा है जिसकी वह काफ़ी तारीफ़ करता है। तो वो बताता है कि उसका जो पड़ोसी है डगलस, उसके पास एक ऐतिहासिक जहांगीरी अंडा है जिसकी वो हमेशा तारीफ़ करता रहता है। तो अब ये भी जा कर के दिखाएगा ये अंग्रेज़ कि मेरे पास भी अब AKBARI LOTA है। अंग्रेज़ के जाने के बाद पंडित जी ने लाला जी को पैसे दिए, जिससे लाला जी बहुत प्रसन्न हुए और उन्होंने पंडित जी को बहुत बहुत धन्यवाद दिया। जब लाला जी ने पंडित जी से ढाई सौ रुपये के बारे में पूछा तो वो ईश्वर ही जाने कहकर अपने घर को चल दिए। तो जब लाला जी पूछते हैं कि आप जो ढाई सौ रुपया दिखा रहे थे लोटा को ख़रीदने के लिए, वो आपके पास कहाँ से आए हैं, तो उनके मित्र उससे बोलते कि पता नहीं, ईश्वर ही जाने मेरे पास ये पैसा कहाँ से आया। तो वो ऐसा इसलिए बोलते हैं क्योंकि वो पैसा उन्होंने अपनी पत्नी के संदूक से चुराया था अपने मित्र की मदद करने के लिए, और अब वो नहीं चाहते थे इस बात को, भेद को खोलने के लिए अपने मित्र के पास। रात में पंडित जी पत्नी के संदूक से अपने मित्र की मदद के लिए निकाले गए ढाई सौ रुपये को वापस उसी तरह उसी संदूक में रखकर चैन की नींद सो गए। तो थैंक यू बच्चों, उम्मीद है आपको इस पाठ का समरी पसंद आया होगा। तो आप पाठ को तो आप वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कीजिएगा। अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी मेरा नया वीडियो आए तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाए। धन्यवाद बच्चों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।